नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rice Smart Hindi YouTube channel पर, जहां उससे पहले एक हमारी मुख्य जानकारी हमारे बच्चों के लिए कि यहाँ राइस स्मार्ट एप्लीकेशन पर आ चुका है कंप्लीट SSC सोल्यूशन बैच। एक ऐसा बैच जहां पर आप देख रहे हैं कि इस बैच के माध्यम से आप कर सकते हैं SSC की तैयारी राइस स्मार्ट के साथ, जहां पर मिलेगा आपको complete solution. Complete solution in that sense कि जहां पर बैठे बिठाए हर अलग अलग जाए बिना ही, बैचेस को ज्वाइन करे बिना ही एक ही जगह पर हम हर लेवल का कंटेंट को यहाँ पर देखेंगे, जिस आधार पर हमारी SSC की तैयारी होगी। यानी पूरा टिपिकली क्या है, SSC सेंटर्ड पूरा सब्जेक्ट यहाँ डिजाइन किए गए हैं, सब्जेक्ट्स को डिजाइन किए गए हैं। और इसी की तरह से यहाँ परफेक्ट स्केड्यूल और हर एक चीज आपको इस कोर्स के साथ मिल रही है। जैसे कि डेली तीन घंटे लाइव क्लासेस रहेंगी। लाइव क्लासेस में आपकी दो क्लासेस होंगे, जहां दो क्लासेस में बहुत अच्छे से आप देखेंगे कि डेढ़ डेढ़ घंटे की दो क्लासेस होंगी, जहां पर आपका हर दिन इनके माध्यम से जो है इसके थ्रू टॉपिक कवर करवाए जाएंगे सब्जेक्ट वाइज। साथ ही साथ यहाँ पर जो टॉपिक क्लास में हो रहा होगा उसका होगा यहाँ पर स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा आपको, स्टडी मटेरियल जिसमें पूरी तरह से वहाँ पूरे नोट्स आपको मिलेंगे। साथ ही साथ जो टॉपिक आप करेंगे उसमें इंक्लूडेड रहेगा आपके क्लास में ही डेली क्लास टेस्ट, यानी हर टॉपिक जो डेली आप करते रहेंगे उसके अंत में क्लास टेस्ट डिस्कस करेंगे आप अपने टीचर्स के साथ, जहां पर आपको इस क्लास टेस्ट के माध्यम से ये पता चलेगा कि किस तरह के प्रश्न जो है एग्जाम में आते हैं। इसके अलावा weekly assessment test, monthly exam based test, ये बहुत अच्छे फीचर है जहां पर आप समझेंगे कि यहाँ पर हमारा जो ये मतलब जो क्लासेस के आधार पर जो टेस्ट होंगे, इस टेस्ट के माध्यम से आप स्टेज वाइज यानी वन बाय वन करके आप तैयारी कर सकते हैं अपने कोर्स की। और बहुत ही इजी फॉर्म में रहेगा क्योंकि पहले वीकली आधार पर होगा जो पूरे वीक में आपने पढ़ा है, फिर पूरे थ्रू आउट जो मंथ में आपने कवर किया उस टॉपिक के आधार पर टेस्ट, तो बहुत अच्छी तैयारी होगी। और सबसे अच्छी तैयारी होगी सेमेस्टर टेस्ट के साथ, क्योंकि यहाँ सेमेस्टर टेस्ट भी है दोस्तों। जिस सेमेस्टर टेस्ट आप देखेंगे जो हम लोगों का कोर्स ड्यूरेशन है उसके आधार पर सेमेस्टर वाइज भी हम तैयारी करेंगे। और इतना ही नहीं, यहाँ राइस स्मार्ट दे रहा है आपको डाउट क्लियरिंग सेशन, यानी एक ऐसा सेशन जहां आप देखेंगे कि कोई भी अगर डाउट्स है कहीं भी किसी भी सब्जेक्ट में किसी टॉपिक में, तो हम यहाँ पूरी टीम मौजूद हैं। साथ के साथ रहेगा जेनरिक टॉपिक वीडियोस, जो बहुत अच्छी चीज़ है कि यहाँ पर अपने सब्जेक्ट्स के बारे में कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी जानने के लिए यहाँ जेनरिक वीडियोस हैं। तो आज ही नंबर यहाँ पर जाइए, इस नंबर पे इंक्वायरी कीजिए eight two eight two eight two seven zero nine nine पे और यूज़ कीजिए मेरा कोड एस जी फाइव हंड्रेड, जिसके थ्रू आपको ये कोर्स ज्वाइन करने में मिलेगा अच्छा डिस्काउंट। तो चलते हैं आज के इस मैराथन के क्लास में दोस्तों। <clears throat> तो हमारा पहला प्रश्न क्या कहता है, which of the following statements is not correct about the Mughal emperor Humayun.
यानी इनमें से जो भी कथन या दिए गए स्टेटमेंट दिए गए हैं हुमायूं के संदर्भ में सत्य कौन सा नहीं है। और ऑप्शंस क्या है? हुमायूं स्टैब्लिश्ड दीनपनाह, हुमायूं ने दीनपनाह की स्थापना की, ओके। गुलबदन बेगम कंपोज्ड हुमायूं नामा, गुलबदन बेगम ने हुमायूं नामा की रचना की, ये भी ठीक है। Humayun use to consume opium, Humayun जो है यहाँ अफीम का सेवन करता था, तो ये बात भी सत्य है। लेकिन अब जब कहा जाता है heart attack was the cause of Humayun's death, क्या हुमायूं की मृत्यु हार्ट अटैक से हुई थी? ये गलत है, क्योंकि हुमायूं की मृत्यु जो थी ना, दरअसल वो क्या था, वो अल्कोहल लेकर, मतलब उन्होंने शराब पी हुई थी कि शराब के नशे में सीढ़ियों से उतरकर जब लड़खड़ाते हुए गिर रहे थे, मतलब <laughs> उतर रहे थे, तो गिरकर उनकी मृत्यु हो जाती है। जिसमें इतिहासकार ने कहा भी कि ताउम्र हुमायूं जो था वो लड़खड़ाता रहा और लड़खड़ाते हुए गिरकर इसकी मृत्यु हो गई। तो इस तरह से जो है यही हमारा ऑप्शन होता है, उत्तर होता है, क्योंकि कौन सा करेक्ट नहीं है यहाँ पूछा गया है नॉट, और नॉट को जब हम हाईलाइट करेंगे तो ये इसके संदर्भ में सही नहीं है। तो आप चाहें हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स, हमारे प्यारे बच्चे जो ऐसे कर सकते हैं क्लिक, और क्लिक के साथ अब हम चलेंगे अगले प्रश्न पे। क्या कहता है? Consider the following statements. Vijay Vijay Chola was the founder of Chola dynasty and the second is the Chola had a strong navy. Select the correct answer using the code given below. Okay, यहाँ पर ये जो हम देख रहे हैं स्टेटमेंट दिया हुआ है, उस स्टेटमेंट को बताना है कि कौन सा सही है और उसमें नीचे कोड्स भी दिए हैं, ठीक है। तो एक बार हम यहाँ पर हिंदी में और देख लेते हैं क्या है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। विजय चोल चोल राजवंश के संस्थापक थे। चोल के पास मजबूत नौसेना थी। नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर चुने। वेल, एक बात अगर बता दी जाए, जैसे ये प्रश्न एग्जाम में दिया हुआ है एग्जामिनर का, तो जहां पर है विजयला, ठीक है, तो विजयला चोल जो थे ये वास्तविक में उन्हीं की बात यहाँ पे की जा रही है। दरअसल वो जो है संस्थापक माने जाते हैं किसके, चोल वंश के। जहां पर हम देखते हैं कि इससे पहले जो पल्लव वंश थे उनके सामंत के रूप में उन्होंने इनको पराजित करके उनको पराजित करके इस चोल वंश की स्थापना की थी। तो वहीं हम देखते हैं कि ये जो अगर बात करते हैं जिनकी राजधानी कौन सी रही थी, तंजावुर। तो अगर वही बात करते हैं चोल शासन, जो चोल राजवंश है वो बहुत ही प्रसिद्ध है अपनी नेवी के कारण। कहा जाता है कि राजेंद्र चोल नामक जो जाने माने शासक हुए थे इस वंश के, उन्होंने बहुत हद तक ये जो है यहाँ पे चोल नेवी को बहुत ही स्ट्रांगली बिल्ड किया था। साथ के साथ इसका मतलब स्थापना हम देखते हैं, और साथ के साथ इसकी जो सबसे महत्वपूर्ण चीज़ आती है कि दक्षिण में जो अपने हम देखते हैं कि साम्राज्य विस्तार की नीति को देखते हुए, अपने साम्राज्य संरक्षण को देखते हुए इसका आधार को बनाकर ये जो नेवी बिल्ड की गई थी काफ़ी सक्सेसफुली बिल्ड हुई थी। इसीलिए अगर इसके ऑप्शंस पे हम देखते हैं क्या है, केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, ना तो एक और ना ही दो। तो हमारा ऑप्शन हो जाना चाहिए दोस्तों यहाँ पर एक और दो दोनों, दोनों ही सत्य हैं। जहां पर हमें समझना है कि विजय चोल जो है संस्थापक है और चोल की जो नेवी थी, जो उनकी नौसेना थी, बहुत ही स्ट्रांग थी।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, रजिया का विवाह हुआ अल्तुनिया, याकूत, जुनैदी, एतिगीन। यानी एग्जैक्टली यहाँ पूछना चाह रहे हैं कि भाई किससे विवाह हुआ था, तो जब बात करते हैं इसके तो उत्तर आ जाता है हमारा अल्तुनिया। हालांकि अगर बात करते हैं रजिया, जो रजिया बेगम थी, रजिया मैडम थी दरअसल, ठीक है, तो ये रजिया सुल्तान का जो दिल ठहर जाता है किस पर ठहरता है इनका, याकूत पर। इनका दिल जो था याकूत पर आ जाता है। लेकिन होता क्या है ना कि याकूत जो थे गैर तुर्की थे। दरअसल रजिया के पिता इल्तुतमिश यानी गुलाम वंश की ही थी रजिया सुल्तान, और कहते हैं कि इल्तुतमिश इनके पिता ने दल चालीसा का निर्माण किया था, दल चालीसा स्टैब्लिश किया, जहां पर हम देखते हैं कि दल चालीसा में जो इन्होंने नियुक्ति कर दी थी, सारे पहले तो तुर्की ही थे, लेकिन बाद में गैर तुर्की यानी नॉन टर्क्स को भी मौका दिया गया प्रशासनिक सेवाओं के लिए, जिसमें याकूत भी जो थे वो यहाँ पर नियुक्त किए जाते हैं, आमिर आखूर। तो कहा जाता है कि यहाँ पर हम देखते हैं कि घोड़े के अस्तबल के जो मंत्री माने जाते हैं, कहा जाता है ये गैर तुर्की थे, और जब इनके प्रति रजिया का इनके प्रति जो था झुकाव ज्यादा था तो ये बात तुर्कियों को पसंद नहीं आई थी। इसी कारण यहाँ पर एक तरह से क्या होता है षड्यंत्र, जो षड्यंत्र का हिस्सा बनते हैं रजिया, और मजबूरन उन्हें अल्तुनिया से विवाह करना पड़ता है। बाद में रजिया और इनके जो पति अल्तुनिया हैं इन्हें मार दिया जाता है रजिया के भाई बहराम शाह, बहराम शाह द्वारा। हरियाणा में एक जगह है कैथल, इनकी वहां पर हत्या करवा दी जाती है और इस तरह से रजिया का चैप्टर क्लोज हो जाता है, यानी इनका शासन समाप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नौ रत्न में से एक नहीं था? अब यहाँ ज्यादातर आप देख रहे हैं हम ट्रेंडिंग में क्या आ रहा है, नॉट वाले क्वेश्चंस आ रहे हैं। ऑप्शन है कालिदास, शंकु, वराहमिहिर, आनंद। अब यहाँ पे बहुत ही क्लियर है, हमें ऑप्शंस नजर आ जाते हैं यहाँ पर आनंद। आनंद दरअसल कौन थे? आनंद जो थे वो महात्मा बुद्ध, यानी हम देखते हैं बौद्ध धर्म के संस्थापक महात्मा बुद्ध जिनको आ, माना जाता है, जिन्होंने हम देखते हैं कि बौद्ध धर्म को काफी हद तक छठी शताब्दी, भारत के प्राचीन इतिहास में सिक्स सेंचुरी को, छठी शताब्दी को बहुत हद तक विकसित बनाया था। तो महात्मा बुद्ध के जो प्रिय शिष्य हुए थे उनमें से थे दरअसल एक आनंद और एक थे उपाली। कहा जाता है कि ये आनंद जो है बौद्ध धर्म से संबंधित है, लेकिन अगर वही बात करते हैं चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, कैसे भूल सकते हैं कि गुप्त वंश के जाने माने शासक, पावरफुल रूलर थे चंद्रगुप्त टू, जिन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि ली थी, जिन्हें चंद्रगुप्त विक्रमादित्य कहा जाता था। उनके नवरत्न में कालिदास भी थे, एक उस जमाने के महान कवि या नाटककार हम जिन्हें कहेंगे। शंकु जो एक महान कहते हैं कि ये जो थे आर्किटेक्ट थे और साथ ही साथ ये थे ज्योग्राफी यानी भूगोल के विद्वान भी थे।
तो वहीं हम वराहमिहिर की बात करते हैं कि द ग्रेट एस्ट्रोलॉजर, ये सभी के सभी हमें किसमें नजर आते हैं? चंद्रगुप्त टू के, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में। इसीलिए ये तीनों नहीं, ये सॉरी ये तीनों थे लेकिन आनंद नहीं थे। तो यहाँ पर दरअसल हमें क्या करना है, ऑड वन आउट वाली चीज करनी है, इंप्लीमेंट करनी है, ठीक है। तो इन क्वेश्चंस को जरा ध्यान से देखना है और समझना है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन नंद वंश का अंतिम शासक था? अगेन बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, और यहाँ पर हमारे पास ऑप्शंस क्या आ चुके हैं, कैवर्त, यहाँ पर गोविषणक, पांडुका, धनानंद। तो यहाँ पर जो उत्तर के तौर पे हमारा उत्तर हो जाता है वो क्या था? धनानंद। दरअसल कहा जाता है कि धनानंद जो थे इस वंश के अंतिम शासक क्यों हुए थे? नंद वंश के संस्थापक थे महापद्मनंद, जिनके आठ पुत्रों में से धनानंद थे। लेकिन धनानंद एक बहुत ही निरंकुश शासक, मतलब एक डिस्पोटिक रूलर, एक अय्याश किस्म का शासक, जहां पर इसे अपनी जनता से कोई परवाह नहीं थी। सबसे घटिया बात इसकी ये थी कि इसने सबसे ज्यादा टैक्सेस लगाए थे, अपनी जनता का शोषण कर करके टैक्सेस लिया था, इसने बहुत परेशान किया हुआ था। और इसी के काल में इधर आक्रमण होता है भारत में, किसका? सिकंदर महान, अलेक्जेंडर द ग्रेट, जिसे हम जानते हैं कि सिकंदर जो थे भारत में उसने आक्रमण किया था, जहां पर वो भारत में विजय करने के लिए लक्ष्य से आया था, मतलब किस उद्देश्य से आया था कि भारत पर विजय हासिल करेगा, लेकिन भारत को विजय किए बिना ही वो यहाँ से वापस लौट जाते हैं। जहां पर ये प्रश्न अक्सर आता भी है कि जब सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था तो कौन से शासक रूल कर रहे थे? धनानंद। कौन सा वंश शासन कर रहा था? नंद वंश। कहते हैं कि धनानंद को इस तरह से इनके जो दरबार में थे चाणक्य, उन्होंने इनको काफी हद तक जागरूक किया कि देखिए महाराज, हमें सिकंदर को रोककर, उसके आक्रमण को रोककर अखंड भारत का निर्माण करना चाहिए। लेकिन यहाँ तो धनानंद अपनी अय्याशियों में चूर, उन्हें तो कोई फर्क नहीं था। इसीलिए इधर हमें दूसरी तरफ कहानी नजर आती है कि चाणक्य को जब इन्होंने बेइज्जत करके निकाला तो चाणक्य ने इनके विरुद्ध तैयार किए थे एक हथियार जिसका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने इन्हें पराजित करके इसी साम्राज्य पे, पाटलिपुत्र के साम्राज्य पे स्थापना की थी किसकी? मौर्य साम्राज्य। इसे धनानंद जो थे वो अंतिम शासक हुए थे। नेक्स्ट, महात्मा बुद्ध की पहली महिला शिष्य कौन बनी? अब एक नया क्वेश्चन आता है और यहाँ पर ऑप्शन है हमारे पास प्रजापति गौतमी, महामाया, यशोधरा, इनमें से कोई नहीं। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर महात्मा बुद्ध से संबंधित, तो ये तीनों के तीनों स्त्री उनसे संबंधित है और वहीं एक डी ऑप्शन भी दिया हुआ है, इनमें से कोई नहीं। तो बात करते हैं कि जब पहली शिष्य, महिला शिष्य, तो यहाँ प्रजापति गौतमी होता है। दरअसल होता ये है कि महात्मा बुद्ध, जिनकी माता का नाम जो था महामाया था, और ये जन्म देते ही महात्मा बुद्ध को जो है चल बसी। कहते हैं ऐसे में जो इनका पालन पोषण करती हैं वो इनकी मौसी प्रजापति गौतमी ने किया था।
और इनका विवाह जो था वो किससे हुआ था? यशोधरा से। लेकिन जब शिष्य बनने की बात आती है तो सबसे पहले जो शिष्य बनी थी वो कौन बनी थी? प्रजापति गौतमी बनी थी। तो हमारे पास जब ऑप्शन है तो हम ये नहीं कह सकते नन ऑफ दीज, तो हमारा उत्तर क्या हो जाता है? प्रजापति गौतमी। हालांकि महात्मा बुद्ध ने बौद्ध धर्म एक समय पर प्रवेश किया हुआ था स्त्रियों के भिक्षुणी बनने पर, यानी बौद्ध धर्म में जो लोग बौद्ध धर्म को अपनाकर अपना सांसारिक जीवन सब छोड़कर, मोह माया को छोड़कर इनके अनुयायी बनते थे, फॉलोअर्स बनते थे, वो एक संघ बनाकर रहते थे जिन्हें कहा जाता था भिक्षुज। लेकिन कहा जाता है कि इनके जो प्रिय शिष्य आनंद थे, जिनके बारे में अभी हमने चर्चा भी की थी, वो दरअसल आनंद के कहने पर इन्होंने महिलाओं को भी क्या किया था, प्रवेश करने की अनुमति दे दी थी, जिसमें पहली महिला जो शिष्य होती हैं तब प्रजापति गौतमी होती हैं, और ये महिला शिष्य को कहा जाता था भिक्षुणी, भिक्षुनीज कहा जाता था, इंग्लिश में कहते हैं भिक्षुनीज और हिंदी में भिक्षुणी कहा जाता है, ठीक है। तो उनमें से प्रजापति गौतमी पहली थी। नेक्स्ट, किस राजवंश ने उत्तर भारत पर शासन नहीं किया? चालुक्य, राजपूत, गुप्त, मौर्य। तो यहाँ पर हमारे पास स्पष्ट उत्तर आता है चालुक्य वंश। चालुक्य वंश जिनकी अगर बात करते हैं तो यहाँ पर जो बादामी के हमारे चालुक्य नजर आते हैं, जिसमें हम देखते हैं कि बड़े पावरफुल हुए थे, जिन्होंने कर्नाटका की और दक्कन में जो है शासन किया था। अब दक्कन में इनका प्रभाव था तो उत्तर भारत में तो नहीं था, इसीलिए इन्होंने उत्तर भारत की ओर शासन नहीं किया। ये भी एक नए तरह का प्रश्न है। तो वहीं अगर बात करते हैं चालुक्य वंश में, जहां देखते हैं इसमें एक महान शासक, एक पावरफुल रूलर के रूप में जाने जाते हैं कौन? पुलकेशिन द्वितीय। पुलकेशिन द्वितीय जिनके एहोल इंस्क्रिप्शन से, जिनके एहोल अभिलेख से, जिसे लिखवाते हैं रवि कीर्ति, तो कहा जाता है उससे पता चलता है कि इन्होंने जो पुष्यभूति वंश के शासक हर्षवर्धन थे उनके विरुद्ध इन्होंने जीता था, क्या? युद्ध जीता था। युद्ध विजयी करके हर्षवर्धन को पराजित किया था। और हर्षवर्धन का जो इरादा था ना कि दक्कन की ओर आकर अपने साम्राज्य का विस्तार करना, उसके इस इरादे को नाकाम कर दिया था किसने? पुलकेशिन द्वितीय ने। कहा जाता है कि पुलकेशिन द्वितीय की मृत्यु के बाद से ही ना चालुक्य के दिन पलट जाते हैं, क्योंकि उनके साम्राज्य में तो दिखता है कि उन्होंने साम्राज्य विस्तार किया काफी हद तक, जो चालुक्य थे पावरफुल थे, लेकिन उनके जाने के बाद जो है वो एक तरह से पतन की ओर जो है अग्रसर होने लगता है, और इस तरह से चालुक्य ने कभी उत्तर में शासन नहीं किया। वहीं अगर हम राजपूत, गुप्त और मौर्य की बात करते हैं तो ऑब्वियसली इन्होंने इतने बड़े बड़े साम्राज्य कायम किए थे कि यहाँ पर हम देखते हैं कि उत्तर भारत में इनका बहुत अच्छे से रूल स्टैब्लिश था, तो इसीलिए हमारा उत्तर यहाँ चालुक्य होता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सिक्के जारी करने वाला पहला गुप्त शासक था? चंद्रगुप्त प्रथम, घटोत्कच गुप्त, समुद्रगुप्त, श्रीगुप्त। अगेन यहाँ पर हम देखते हैं हमारे पास उत्तर आ जाता है चंद्रगुप्त प्रथम। ये चंद्रगुप्त प्रथम जो थे दरअसल अगर बात करते हैं तो गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक ये माने जाते हैं। दरअसल किस्सा ये है, ऐसा कहा जाता है कि इनके जो पूर्वज हैं उनमें से पहले नंबर पे आते हैं श्रीगुप्त <clears throat> और दूसरे नंबर पे आते हैं घटोत्कच गुप्त, फिर आते हैं चंद्रगुप्त प्रथम। ये दरअसल गुप्त वंश के शासक का क्रम है और जब हम क्रम देखते हैं तो यहाँ पर हमें इन दो राजाओं का इतिहास बहुत ही ज्यादा, मतलब कुछ समय पहले तक इनका इतिहास नहीं मिला था इतिहासकारों को। तो इसीलिए जब इनके बारे में पता चला कि इन्होंने जो है गुप्त संवत चलाया है, इन्होंने जो है अपने नाम से, मतलब इन्होंने जो अपने विवाह के पर्व पे उनका विवाह जो था लिच्छवी मतलब लिच्छवी की जो राजकुमारी थी कुमार देवी से इनका विवाह होता है, जिसके पर्व पर इन्होंने सिक्के भी चलाए थे। तो सर्वप्रथम सिक्के चलाने का जो श्रेय है वो इन्हें जाता है। लेकिन कुछ समय बाद जब इतिहासकारों ने देखा कि एक अभिलेख में इनके दो पूर्वजों का नाम है श्रीगुप्त और घटोत्कच, और दोनों ने कौन सी उपाधि ले रखी थी, महाराज की उपाधि। तो वहीं पर चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराज से अलग होकर एक नई उपाधि ली थी, महाराज अधिराज, महाराजाधिराज या महाराज अधिराज। तो कहते हैं कि इन दोनों के होने से इतिहासकारों ने कह दिया कि दरअसल गुप्त वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त प्रथम नहीं, श्रीगुप्त है। लेकिन इन दोनों के बारे में अगर रूल के बारे में बात करें, इनके इतिहास के बारे में बात करें, तो वो एक तरह से के विलुप्त है। इसीलिए देखा जाता है कि वास्तविक संस्थापक, गुप्त वंश के वास्तविक संस्थापक, रियल फाउंडर कौन माने जाते हैं, चंद्रगुप्त फर्स्ट। इसे इनके तो सिक्के होने का हमें कोई प्रमाण नहीं मिलता। और बात अगर करते हैं ऑप्शन के तौर पर समुद्रगुप्त, तो समुद्रगुप्त इनके पुत्र है जो इनके बाद आए। हालांकि समुद्रगुप्त ने भी अन्य अन्य प्रकार के जो है सिक्के चलाए थे, लेकिन वो सिक्के में जब पहला कंडीशन हमारा आ रहा है कि यहां पर जारी करने वाले पहला गुप्त शासक, तो पहले तो सर्वप्रथम में कौन आ जाएंगे, यहाँ पे चंद्रगुप्त प्रथम आ जाएंगे, फिर बाद में समुद्रगुप्त यहाँ पर होते हैं। तो इसीलिए उत्तर होता है हमारा Chandragupta first. Next, which one of the following monuments has a dome which is said to be one of the largest in the world? क्या बात है, यहाँ पर ऐसा गुंबद के बारे में बताना है जो विश्व का सबसे बड़ा गुंबद माना जाता है। कौन सा? Tomb of Sher Shah Sasaram, Jama Masjid Delhi, tomb of Ghiyasuddin Tughlaq Delhi, Gol Gumbaz Bijapur. तो यहाँ पर तो देखिए इस प्रश्न को बहुत स्पष्ट हम समझ चुके हैं। सामने हमारे सामने मॉन्यूमेंट्स लिखे हैं। उत्तर के तौर पे हमारा उत्तर है गोल गुंबज। अगर हम बात करते हैं बीजापुर के, तो बीजापुर का आदिल शाही वंश हमें नजर आता है, जिसके संस्थापक थे यूसुफ आदिल शाह। और कहा जाता है कि इसी वंश में एक और शासक मोहम्मद आदिल शाह जो थे, दरअसल उनकी ये मुसौलियम है जिसे हम कहते हैं कि इस गोल गुंबज, ये गोल गुंबज कहा जाता है विश्व का सबसे विशाल, मतलब सबसे बड़ा जो गुंबज माना जाता है, गुंबद माना जाता है। जैसे कि हम जानते हैं कि इस्लामिक आर्किटेक्चर की बहुत ही हद तक विशेषता होती है इस तरह का डॉम को बनाना, ये बहुत ही खूबसूरत है, जहां हम देखते हैं कि बीजापुर में स्थित ये निर्मित है।
और इसे हम कर सकते हैं हिंदी में क्लिक। नेक्स्ट, अकबर द्वारा शुरू की गई मनसबदारी प्रणाली निम्नलिखित प्रणाली से उधार ली गई थी, अफगानिस्तान, टर्की, मंगोलिया, फारस। लेकिन यहां हमारे पास उत्तर क्या है? मंगोलिया। जब बात हम करते हैं मनसबदारी व्यवस्था, मनसबदारी सिस्टम, तो मनसबदारी सिस्टम के बारे में ये साफ कहा जाता है कि ये जो व्यवस्था थी, ये एक पद जो तैयार किया जाता है, इसकी शुरुआत करते हैं अकबर। मुगल सम्राट अकबर ने ये शुरू किया था, जिसे काफी हद तक इसको लेकर जानकारी देने वाले कौन थे? इनके फाइनेंस मिनिस्टर, इनके वित्तीय मंत्री टोडरमल। अकबर के फाइनेंस मिनिस्टर टोडरमल, उन्होंने जहां पर इसे अच्छे से तैयार किया था और देखते हैं कि इस तरह से इसे एक राजा होने की हैसियत से अकबर ने इसे इंप्लीमेंट कर दिया। जहां पर मनसबदार जो होता था, यानी इस पद पे जो बैठता था वो कहलाता था मनसबदार, जिसका कार्य होता था कि जो क्षेत्र उन्हें दिए गए हैं वहां पर जो सारे असाइनमेंट्स हैं उनको वो पूरा करना है, चाहे फिर वो रेवेन्यू कलेक्शन हो, चाहे फिर वो जुडिशियली संबंध हो या संबंधित हो, या फिर लॉ एंड ऑर्डर संबंधित हो। यानी सिविल मिलिट्री लेवल पर अगर हम बात करते हैं, सिविल और मिलिट्री लेवल पर, या फिर अगर हम बात करते हैं रेवेन्यू कलेक्शन पर, यानी कर एकत्रित करना, या फिर हम बात करते हैं कानून और व्यवस्था को स्थापित करना, तो ये सब का जो असाइनमेंट देखते थे कौन देखते थे? मनसबदार। साथ के साथ यहाँ पर देखते हैं कि बाद में जाकर इसमें मतलब इसमें क्या होता था मनसबदार में, इसमें क्या चीजें होती थी? पहले जात और सवार। जात और सवार में जहां पर देखते थे कि जात जो होते हैं वो क्या है, नंबर ऑफ सोल्जर्स, और सवार होते हैं एक मतलब नंबर ऑफ घुड़सवार, कैवलरी मैन, ठीक है, तो घुड़सवार। तो कहा जाता था दरअसल ये तैयार किया जाता था जहां पे ये रैंक्स के आधार पर होते थे, और ऐसा भी होता था मतलब जो रैंक होता था वो किसी का ज्यादा किसी का कम होता था, किसी का अगर तीन हजार है तो किसी का पांच हजार है, किसी का सात हजार, तो इस तरह से जो रैंक है वो शासक द्वारा जो है निर्धारित किए जाते थे। जिसमें एक और पद्धति ऐड करते जहांगीर दो आसपास सी आसपास, ठीक है, जहां पर वो क्या है कि सोल्जर्स की संख्या बढ़ाए बिना ही यहाँ पर जो है घुड़सवार सेना, मतलब जो घुड़सवार है उसको उसके नंबर को बढ़ा दिया जाता है, जहां पर उनके रैंक में कोई इंक्रीमेंट नहीं हो रहा, रैंक उतना ही है लेकिन उसमें एडिशनल हो जाता था। तो ये जो व्यवस्था थी बहुत अच्छे से सुव्यवस्थित होती है, जो किसके आधार पर अपनाई गई थी, मंगोली व्यवस्था पर आधारित है। ये प्रश्न हमारा आया हुआ है कहीं बार, तो उत्तर होता है हमारा मंगोलिया। नेक्स्ट, Ibadat Khana at Fatehpur Sikri was the mosque for the use of royal family, Akbar's private uh, prayer chamber, the hall in which Akbar held discussions with the scholars, the room in which the nobles belonging to different religions gathered to discuss religious affairs. तो यहाँ पर क्या है, एक बार इसको हम हिंदी में जरूर देखते हैं, तो हमारे इंग्लिश मीडियम बच्चे कर सकते हैं इसे क्लिक। और अब हम देखते हैं हिंदी में प्रश्न क्या कहता है। फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना था, शाही परिवार के उपयोग के लिए मस्जिद, तो ये मस्जिद तो नहीं थी। अकबर का निजी प्रार्थना कक्ष नहीं, वो भी नहीं था। वह कक्ष जिसमें अकबर ने विद्वानों से विचार विमर्श किया था, तो ये बात सत्य है, ठीक है। और ऑप्शन में एक और भी दिया है, वह कमरा जिसमें विभिन्न धर्मों के कुलीन लोग धार्मिक मामलों पर चर्चा करने के लिए एकत्रित होते थे। तो यहाँ पर दरअसल क्या है कि ये एक ऐसा कक्ष था जहां पर लगता तो नाम से ही कि इबादत खाना, जैसे कोई अकबर जो है कहीं पर इबादत करता हो, जैसे यहाँ पर निजी प्रार्थना कक्ष भी लिखा है, तो कुछ लोग जो है नाम से कंफ्यूज हो जाते हैं कि इबादत खाने का शायद अर्थ यहाँ पर यही बता होगा। पर इबादत करना मतलब हम कहते हैं ना कि जहां पर हम इबादत करते हैं, पूजा करते हैं, तो उससे हमें कंफ्यूज नहीं होना है। ये इबादत खाना एक ऐसी जगह थी ऐसा जहां पर जो अकबर है कई विद्वानों के साथ धार्मिक मुद्दों पर, रिलीजियस मैटर्स पर चर्चा करते थे। बट दरअसल यहाँ पर क्या लिखा है, कुलीन लोग धार्मिक मामलों पर चर्चा करने के लिए एकत्रित होते थे, तो ये गलत है। यहाँ पर सिर्फ जो है अकबर और विद्वानों का एक तरह से क्या होता था, माहौल होता था जिसमें रिलीजियस मैटर्स, धार्मिक मामलों पर चर्चा होती थी। इसीलिए कहा जाता है कि यहाँ पर जो है अकबर ने एंड में मतलब एक जो ये जो डिसीजन लेने का कार्य होता था कि कौन सा मत सही है कौन सा नहीं है, तो वो अकबर के हाथ में होता था, क्योंकि आफ्टर एंड ऑल यहाँ पर रूलर ही कौन है, अकबर है। इसीलिए हम देखते हैं ये था एक वह कक्ष जिसमें अकबर ने विद्वानों से विचार विमर्श किया था। नेक्स्ट, अकबर के दरबार में आने वाला पहला अंग्रेज था Ralph Fitch, Sir Thomas Roe, John Hawkins, Peter Mundy. तो यहाँ पर हमारा उत्तर हो जाता है रैल्फिच। रैल्फिच की बात करते हैं, दरअसल रैल्फिच जो थे वो अकबर के काल में आने वाले अंग्रेजी यात्री थे। जहां पर हम देखते हैं इंग्लिश ट्रैवलर, जहां पर हम देखते हैं कि इन्होंने आकर जो है अकबर के बारे में मतलब उनके शासन में काफी चीजों को लेकर उजागर किया है और उसी में इन्होंने जिक्र भी किया है सलीम और अनारकली का, ठीक है। तो वहीं अगर हम बात करते हैं सर थॉमस रॉ और जॉन हॉकिंस, तो हम जानते हैं कि सर थॉमस रॉ और कैप्टन हॉकिंस यानी जो नजर आते हैं वो किसके काल में आते हैं, मुगल सम्राट जहांगीर के काल में। तो वहीं पीटर मुंडी आते हैं शाहजहां के काल में। इसलिए यहाँ पर अकबर के काल में आने वाले जो अंग्रेज थे वो कौन थे, रैल्फ फिच थे। नेक्स्ट, भारतीय इतिहास में हेमचंद्र विक्रमादित्य प्रसिद्ध है, पूरनमल, मालदेव, राणा सांगा, हेमू। और बहुत अच्छा ऑप्शन यहाँ में नजर आ रहा है हेमू। दरअसल होता ये है कि अगर बात करें विक्रमा ये सॉरी हेमचंद्र विक्रमादित्य उर्फ हेमू, जब हमने भारतीय इतिहास में सुने हैं कि पानीपत के युद्ध हुए हैं, तो उसमें पहला पानीपत का युद्ध हुआ है बाबर के काल में। वहीं दूसरा पानीपत का युद्ध जो होता है वो किसके काल में होता है, अकबर के काल में 1556 में। तो वहीं उसी युद्ध में किरदार नजर आता है हमें हेमू का। हेमू जो इस समय रिवाड़ी के शासक के रूप में नजर आते हैं, दरअसल कहा जाता है कि वो समय था जब बात चल रही है कि हुमायूं का शासन करते समय और जब वो सीढ़ियों से गिर के एक दिन जो लाइब्रेरी की सीढ़ियों से उतर रहे थे उस समय वो शराब के चूर में गिर के मर जाते हैं। अब मरने के बाद जो है उधर यहाँ पर जो थे इस समय दिल्ली में उपस्थित नहीं थे अकबर। अकबर इस समय जो थे कहाँ थे? कलानौर में। इसीलिए वहां तक सूचना जाती और फिर आमंत्रित किया जाता कि अगला मुगल सम्राट गद्दी को आके संभाले। तो ऐसे में बड़ी स्थिति उत्पन्न हो गई कि चुनौती ना मिल जाए कि अकबर के दिल्ली आने से पहले कोई और दिल्ली ना पहुंच जाए। और इसी कारण क्या किया गया कि एक ऐसे व्यक्ति को हुमायूं का लिबास पहनाकर लोगों को बेवकूफ बनाया गया जो हूबहू देखने में हुमायूं जैसा लगता था, न जाने क्यों। लेकिन कहते हैं कि उसको छत से लोगों को दिखाकर ये पागल बनाते थे कि तुम्हारे बादशाह हुमायूं जिंदा है, क्योंकि किसी से अगर पता चल जाता किसी को भी कि अगर बादशाह हुमायूं चल बसे तो कोई भी अकबर की एब्सेंस में, उसकी गैर मौजूदगी में क्या हो सकते थे, गद्दी पर हमला कर सकते थे। और जिस बात का डर था वही हुआ, क्योंकि गुप्तचरों के माध्यम से रिवाड़ी के शासक हेमू को पता चल चुका था कि हुमायूं निकल लिए। अकबर के दिल्ली पहुंचने से पहले ही हेमू जो गद्दी को हासिल कर चुके थे, इसे अकबर के लिए चुनौती था कि अपने पिता की गद्दी यानी मुझे अपना हक, अपना उत्तराधिकारी पद चाहिए तो मुझे हेमू का सामना करना होगा। इसलिए हेमू का सामना करने के लिए उसका सामना हेतु क्या होता है कि जो युद्ध लड़ा जाता है उसे कहा जाता है सेकेंड बैटल ऑफ पानीपत, द्वितीय पानीपत का युद्ध, जिसमें हम देखते हैं कि हेमू जो थे वो पराजित होते हैं और अकबर को उनकी जो सत्ता है, उनकी राजगद्दी है, वो मिल जाती है। तो चलते हैं आगे की ओर। इन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि ली थी और खास तौर पे ये याद रखना है हमें कि ये अंतिम हिंदू शासक माने जाते हैं, भारत के अंतिम हिंदू शासक। और साथ के साथ अगर हम बात करते हैं इनकी जो हेमचंद्र हैं, ये अंतिम वैसे शासक थे जिन्होंने विक्रमादित्य की उपाधि ली। विक्रमादित्य का यहाँ पर अर्थ है सूर्यपुत्र, सन गॉड, जो अक्सर पूछा जाता है। नेक्स्ट, संभाजी के बाद निम्नलिखित में से किसने मराठा प्रशासन को सुव्यवस्थित किया? राजा राम, बालाजी विश्वनाथ, ताराबाई, नानाजी देशमुख। अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पर संभाजी की बात कर रहे हैं तो सुव्यवस्थित करना उसको काफी हद से मतलब क्या किया था, एडमिनिस्ट्रेशन को स्ट्रीमलाइन, मतलब जो बोल रहे हैं देख लेते हैं, who among the following streamline the Maratha administration after Sambhaji. तो यहाँ पर जो पहली बात जानना, संभाजी कौन थे? मराठा साम्राज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी जी। तो छत्रपति शिवाजी जी की जो उत्तराधिकारी उनके पुत्र थे संभाजी, कहा जाता है कि संभाजी के बाद हम देखते हैं क्योंकि उन्हें और उनके जो पुत्र थे शाहू, उन्हें औरंगजेब ने बंदी बनाकर जेल में रखा हुआ था। तो ऐसे में वहां पर देखते हैं कि साम्राज्य के जो बागडोर है उनमें से एक पद होता था मतलब मराठा साम्राज्य में, जिस पद को नियुक्त करके छत्रपति शिवाजी ही गए थे। छत्रपति शिवाजी ने जो अष्ट प्रधान बनाया था, आठ मंत्रियों का संघ, काउंसिल ऑफ एट मिनिस्टर्स। उन काउंसिल ऑफ एट मिनिस्टर्स में कहा जाता था कि एक पेशवा पद होता था, जिस पेशवा पद पर हम देखते हैं कि यहाँ पर पेशवा जो है वो प्राइम मिनिस्टर है। कभी ऐसा हुआ कि छत्रपति नहीं है, यानी सम्राट शासक नहीं है, तो शासक की एब्सेंस में पूरे जो साम्राज्य की देखरेख हर चीज का, तो वो प्राइम मिनिस्टर के हाथों में रहता था। ऐसे में जो पेशवा थे उस समय कौन थे? बालाजी विश्वनाथ। बालाजी विश्वनाथ को कहा जाता है मराठा साम्राज्य का दूसरा संस्थापक। कहते हैं मराठा साम्राज्य को इन्होंने बनाए रखा था उसी मजबूती के साथ, जहां पर बालाजी विश्वनाथ का किरदार बहुत महत्वपूर्ण आता है। जब एक समय संभाजी और उनके पुत्र जो हैं शाहू जब जेल में बंद होते हैं, तब ऐसे में पीछे से उनकी गद्दी, मतलब इस पद पर संभाजी के उत्तराधिकारी शाहू का हक होना चाहिए, पर वो तो कैदी बने हुए हैं, तो गद्दी पर कौन बैठते हैं? <clears throat> संभाजी के जो यहाँ पर सौतेले भाई थे राजा राम, और राजा राम के बाद ताराबाई। ताराबाई अपने जो उत्तराधिकारी था शिवाजी द्वितीय, इनके उत्तराधिकारी थे शिवाजी द्वितीय। दरअसल ये राजा राम और ताराबाई क्या है, हस्बैंड वाइफ है, और इनका पुत्र कौन है? शिवाजी द्वितीय। तो अपने पति के जाने के बाद अपने पुत्र की संरक्षिका के रूप में बैठी थी, क्योंकि उस समय ये जो थे छोटे थे। तो ताराबाई जो थी वो गद्दी पर जब हम देखते हैं तो यहाँ पर होता क्या है कि इधर सत्रह सौ सात में, 1707 में औरंगजेब की मृत्यु हो जाती है। मृत्यु होने के बाद जो है बहादुर शाह प्रथम द्वारा जो शाहू थे उन्हें जेल से रिहाई मिल जाती है, और रिहाई मिलने के बाद शाहू आकर वापस अपने पद का दावेदार करते हैं। लेकिन पद के दावेदार पर तो बैठे हुए थे कौन? उनके स्टेप ब्रदर जिसका नाम था शिवाजी द्वितीय। इसीलिए कहा जाता है कि तब यहाँ पर ताराबाई ने शाहू के साथ युद्ध लड़ा था, जिसे कहा जाता है इतिहास में बैटल ऑफ खेड़, खेड़ का युद्ध। और खेड़ा के युद्ध में हम देखते हैं कि ताराबाई पराजित होती है और शाहू के हाथ में सत्ता आ जाती है। तो आप जानते हैं कि इस युद्ध में जो शाहू ने सत्ता हासिल की थी वो बालाजी विश्वनाथ के सहयोग द्वारा ही की थी, जो बड़े पावरफुल थे और ये ही माने जाते हैं मराठा साम्राज्य के दूसरे संस्थापक। इसीलिए देखते हैं कि संभाजी के बाद इन्होंने ही इसे बहुत अच्छे से सुव्यवस्थित किया था। Next, which one of the following statements is not correct about Bahadur Shah Zafar? Bahadur Shah Zafar के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? He was an emperor without an empire. तो एक काम करते हैं, क्यों ना हम इसको एक बार हिंदी में देख लेते हैं। तो इंग्लिश में हम कर सकते हैं इसे क्लिक, और अब हम देखते हैं हिंदी में।
वह बिना साम्राज्य वाला सम्राट था, बिल्कुल सही। इब्राहिम जौक और असदुल्ला खां गालिब उनके काव्य शिक्षक थे, ये भी ठीक है। हसन अस्करी उनके आध्यात्मिक मार्गदर्शक थे, ये भी ठीक है। ईस्ट इंडिया कंपनी से उन्हें पेंशन के रूप में एक लाख रुपए से भी कम मिलते थे, ये गलत है। दरअसल ये बिना साम्राज्य के संस्थापक की जो बात कही है ना, दरअसल वो इससे मैच करता है। होता क्या है कि ईस्ट इंडिया कंपनी से इन्हें पूरे वर्ष, सॉरी पूरे माह का एक लाख रुपया तो मिलता ही मिलता था, साथ के साथ इनके जो साम्राज्य है, उनके जो क्षेत्र है, उसके बदले में इन्हें पंद्रह लाख रुपए मिलते थे। पंद्रह लाख की जो एक तरह से जो पैसे की वो जो बनी हुई थी इनकी फिक्स थी अमाउंट, ठीक है, तो वो फिक्स अमाउंट इनको मिलता था। साथ ही साथ ये भी कहा जाता है कि इनको खुद अपने पारिवारिक जो निजी खर्चे होते थे उसके लिए एक हजार रुपये अलग से दिए जाते थे। इसीलिए इतने अमाउंट के तौर पर तो ये कैसा कहना इनके लिए गलत है कि ये जो है <clears throat> इन्हें एक लाख रुपए से कम जो है पैसे मिलते थे, तो यहाँ पर ये कथन सत्य नहीं होगा। तो भाई हम बहादुर शाह जफर की बात करते तो बहादुर शाह जफर कौन थे? ये बहादुर शाह जफर माने जाते हैं मुगल सम्राट, अंतिम मुगल सम्राट। यानी हम देखते हैं कि औरंगजेब, जिसे मुगलों का अंतिम शक्तिशाली शासक कहा जाता है, वह अंतिम शक्तिशाली शासक औरंगजेब के बाद मुगलों का पतन शुरू हो जाता है। जहां पर हम देखते हैं कि इतने खास मुगल एम्परर तो नहीं हुए थे, लेकिन जब हम बात करते हैं कि सिंपल क्वेश्चन आता है मुगलों का अंतिम शासक, तो बहादुर शाह जफर, जिसके काल में होता है अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह और इसको बाद में मुगल पद से हटा दिया जाता है। तो इस तरह से हम देखते हैं कि मुगल के अंतिम शासक के रूप में जाने जाते हैं, जिन्हें बहादुर शाह द्वितीय भी कहा जाता है, बहादुर शाह टू, बहादुर शाह द्वितीय या बहादुर शाह जफर। ठीक है, नेक्स्ट आता है किस मुगल बादशाह को रंगीला के नाम से जाना जाता है? फारूक सियार, रफी उद दाराजत, मोहम्मद शाह, रफीउद्दौला। तो यहाँ पर उत्तर है हमारा मोहम्मद शाह। दरअसल मोहम्मद शाह को कहा जाता था रंगीला। कहते हैं कि इनका अंदाज थोड़ा सा अलग था, जहां पर ये महल में, दरबार में चारों तरफ स्त्रियों और जो इनक्स थे उनसे चारों तरफ से घिरे रहते थे, जहां पर ये अपने जीवन को बड़े अच्छे तरीके से व्यवस्थ, मतलब कहते हैं ना, बिता रहे थे अय्याशियों के साथ। इन्हें जो था, जो एनिमल फाइटिंग होती थी, पशुओं के बीच में जो ये लड़ाने की जो कुश्ती वगैरह होती है, वो इनका एंटरटेनमेंट करने का जरिया होती थी, जो इन्हें बहुत पसंद था। वहीं इन्हें स्त्रियां बहुत लुभाती थी, तो इसीलिए इनको रंगीला मिजाज कहा जाता था, जिन्हें प्रशासन से दूर से दूर इनके लिए, प्रशासन इनके लिए दुखदाई था, प्रशासन इनके लिए प्रशासन नहीं है, दरबार नहीं है, इनका काम धंधा नहीं है, बल्कि क्या है इनके लिए दुखदाई है, इसीलिए ये एक अलग ही तरीके के तौर के व्यक्ति माने जाते थे। इन्हें कहा जाता था रंगीला, तो मोहम्मद शाह रंगीला। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं राजा रणजीत सिंह ने किस स्थान पर अदालत की स्थापना की थी? ठीक है, तो यहाँ पर ये जो है अमृतसर, लाहौर, फिरोजपुर, मुल्तान, और यहाँ पर हमारा उत्तर होता है लाहौर। कहा जाता है कि ये जो महाराजा महाराणा रणजीत सिंह की अगर बात कर रहे हैं तो हम कैसे भूल सकते हैं कि महाराणा रणजीत सिंह जिन्होंने सिख साम्राज्य को एक आधार देकर जो है मजबूत सिख साम्राज्य की स्थापना की थी। क्यों? क्योंकि हम देखते हैं कि सिख धर्म के जो संस्थापक गुरु नानक जी से लेकर दसवें अंतिम गुरु हमारे होते हैं गुरु गोविंद सिंह जी। गुरु गोविंद सिंह जी की मृत्यु के बाद हम देखते हैं एक समय ऐसा आ चुका था जहाँ पे सभी सिखों को एक होकर उनकी लीडरशिप का करने का जिम्मा था। हालांकि कुछ समय तक ये कार्य बंदा बहादुर ने किया था, जो गुरु गोविंद सिंह जी के कौन थे, शिष्य थे। लेकिन बाद में ऐसी स्थिति आई कि जहां पर ये सिख राज्य जो है बारह इसमें जो गुटों में बढ़ जाता है, बारह हम देखते हैं कैटेगरीज में डिवाइड होता है, उन सबको एकीकरण करते हुए महाराजा रणजीत सिंह ने एक सिख साम्राज्य बनाया, जहां पर हम देखते हैं बहुत ही पावरफुल एम्पायर था, जिन्होंने काफी सारी इंपॉर्टेंट प्रोविंसेस, फिर वो चाहे अगर हम बात करें लाहौर हो, चाहे अमृतसर हो, पेशावर हो, मुल्तान हो, ठीक है, तो इन सबको एक करके इन्होंने जो है बहुत बड़ा एम्पायर स्टैब्लिश कर दिया था। वहीं सब इसके साथ साथ इन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन और हर एक चीज़ को देखना, रिलीजियस इंपॉर्टेंस को समझा, धार्मिक महत्व के साथ इन्होंने हर चीज़ को स्थापित करते हुए, बैलेंस करते हुए चले थे। जहां पर इन्होंने स्थापना की थी अदालत आला। अदालत आला जो अक्सर इसका कार्य होता था वो क्या होता था कि डिस्ट्रिक्ट और प्रोविंसेस से जितने भी जो केस होते थे, मुद्दे होते थे, उसका काम सुनना होता था। लेकिन एट लास्ट अगर हम बात करते हैं कि डिसीजन वगैरह को लेकर, या हम बात करते हैं कि फाइनली जो हमारा जो जस्टिस का एक मुख्य है, जो प्रधान माने जाते थे न्याय के, वो अकेले the one and only the कौन थे, महाराणा रणजीत सिंह थे। ठीक है, तो उन्होंने ही इस अदालत की स्थापना की थी। नेक्स्ट, ब्रिटिश भारत की राजधानी का कलकत्ता से दिल्ली स्थानांतरण किस अवधि के दौरान प्रभावित हुआ था? और हमारे पास ऑप्शंस हैं यहाँ पर Lord Minto, Lord Hardinge, Lord Chelmsford, Lord Reading. तो यहाँ पर उत्तर होता है हमारा लॉर्ड हार्डिंग। दरअसल ये होता है कि लॉर्ड हार्डिंग जो थे, कहते हैं कि लॉर्ड हार्डिंग के मतलब 1911 की बात हो रही है, जब भारत की राजधानी कलकत्ता से, अंग्रेजों की बात हो रही है, अंग्रेजों के काल में, तो पहले इनकी राजधानी जो थी वो कलकत्ता थी, लेकिन 1911 के जो हम देखते हैं दिल्ली दरबार आयोजित होता है, उस दिल्ली दरबार के तहत हमें देखने को मिलता है कि किस तरह से जॉर्ज पंचम महारानी मैरी जो आए थे भारत, और भारत में आने के बाद इन्होंने इस दौरान जो महत्वपूर्ण घोषणा की थी उस घोषणा में शामिल था यहाँ पर भारत की राजधानी दिल्ली की ओर लाना। तो तब भारत की वाइसरॉय कौन होते हैं, लॉर्ड हार्डिंग होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं, With reference to Simon Commission's recommendations, which one of the following statement is correct? ठीक है, यानी साइमन जो आयोग था, साइमन कमीशन जो आया था, उस संदर्भ में कौन सा सही है? तो यहाँ इंग्लिश मीडियम वाले करेंगे क्लिक।
और अब हम देखेंगे इस प्रश्न को हिंदी में, ठीक है। साइमन कमीशन की सिफारिशों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? इसने प्रांतों में जिम्मेदार सरकार के साथ द्वैत शासन के प्रति स्थापन की सिफारिश की। इसने गृह विभाग के तहत अंतर प्रांतीय परिषद की स्थापना का प्रस्ताव दिया। इसने केंद्र में द्विसदनीय विधायिका को समाप्त करने का सुझाव दिया। इसने भारतीय भर्तियों की तुलना में ब्रिटिश रंगरूटों के लिए बढ़े हुए वेतन और भत्तों के प्रावधान के साथ भारतीय पुलिस सेवा के निर्माण की सिफारिश की। तो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर कि इसने प्रांतों में जिम्मेदार सरकार के साथ द्वैत शासन के, एक्चुअल में क्या होता है, साइमन कमीशन जो आ रहा है, जो आया था भारत में 1928 में, 1928 में, तो कहा जाता है कि 1928 में ये किसके लिए आया था, जो 10 साल पहले, मतलब होना था, आना तो उसे चाहिए था 1929, लेकिन जल्दबाजी में ये आता है क्योंकि यहाँ भारत में जो हर 10 साल में सुधार करने का जो प्रावधान था, जैसे हम 1909 में मॉर्ले मिंटो सुधार देखते हैं, 1919 में हम देखते हैं मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, तो इसी तरह से 1929 में भी आना चाहिए था उन सुधारों को देखने के लिए। लेकिन क्योंकि भारत में इतनी सारी जो पार्टीज, मल्टी पॉलिटिकल पार्टीज यहाँ बन रही थी, उन्हें डर था कि कहीं अगर वो सुधार उनके हाथ में चला गया तो अंग्रेजों की बैंड बज जाएगी, और इसी कारण इन लोगों ने अपने हाथों में उसे लिया। तो 1919 का मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म के तहत जो द्वैध शासन डायआर्की सिस्टम एस्टैब्लिश किया था, दरअसल इन्होंने कहा कि प्रोविंसेस लेवल पर उसे समाप्त किया जाए, बल्कि एक जिम्मेवार सरकार बनाई जाए, इस तरह की जिम्मेदार सरकार जो पूर्ण रूप से अच्छे से प्रोविंसेस को गाइड कर सके। तो इसलिए उत्तर के तौर पर हमारा ये जो सही उत्तर होता है, ठीक है, ना कि उन्होंने गृह विभाग के तहत अंतर प्रांतीय परिषद, ना ही द्विसदनीय विधायिका, और ना ही यहाँ जो भत्ते और जो ये वेतन और पुलिस, जो भारतीय पुलिस सेवा के निर्माण की बात है उनके संदर्भ में नहीं, बल्कि जिम्मेदार सरकार के संदर्भ में बात की थी। Next, which one of the following statement is not correct about Mahatma Gandhi's Dandi March? Mahatma Gandhi के दांडी मार्च के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं है? It was an altogether a pedestrian march. ये पूर्ण रूप से जो था पैदल का चलने का एक मार्च था, बिल्कुल सही है। ये यात्रा पूर्ण रूप से जो है पैदल पर थी, ये सत्य है, तो ये आंसर नहीं है हमारा। It started from Sabarmati Ashram and ended at Dandi. Sabarmati Ashram से शुरू हुआ और दांडी पर ये यात्रा खत्म हुई, तो ये भी बात सत्य है, तो ये भी हमारा उत्तर नहीं है। The entire march from Sabarmati was covered in 24 days. ये भी सही है कि ये यात्रा पूरे 24 दिनों में संपूर्ण की जाती है, ये बात भी सत्य होती है। फिर अब डी ऑप्शन क्या कहता है, the march was started on 15 March 1930। ये है, यहाँ पर मिल गया हम लोगों को एक फॉल्ट। क्या दरअसल ये जो मार्च थी ना वो 12 मार्च को शुरू की जाती है और ये जो अंत होती है, स्टार्टेड होती है ठीक है, 12 मार्च और एंडेड होती है ये 5 अप्रैल, जहां हम देखते हैं कि 6 अप्रैल को नमक बटोर के इन्होंने नमक कानून तोड़ा था। तो ये 24 दिन की ये यात्रा थी, इसलिए यही हमारा उत्तर है, क्योंकि यहाँ पर ये जो है गलत लिखा हुआ है। ठीक है, और इसी के साथ हम हिंदी में कर सकते हैं इसे क्लिक। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की और क्या कहता है अगला प्रश्न, मुस्लिम लीग द्वारा पाकिस्तान के गठन की मांग का प्रस्ताव किस वर्ष पारित किया गया था? 1939, 1940, 1941, 1942। तो यहाँ पर बड़ा अच्छा प्रश्न ये जो हमारे सामने आया है, तो यहाँ पर उत्तर क्या है मुस्लिम लीग द्वारा, तो उत्तर हो जाता है 1940, यानी 1940 में हम देखते हैं मुस्लिम लीग ने एक रेजोल्यूशन ले लिया था जहां पर टू नेशन थ्योरी आ जाती है, क्योंकि जिस तरह से हम बात करते हैं कि मुस्लिम लीग भी अपना तय कर चुकी थी कि यहाँ पर उनको एक अलग से पूरा डोमिनेंट मुस्लिम कंट्री चाहिए था, मतलब एक ऐसा देश चाहिए था जहां पर ये अपनी रिलीजन, कल्चर, हर एक चीज़ को डेवलप कर सके इंडिपेंडेंटली, जहां पर किसी के अभाव में नहीं, जहां पर इनके पास पॉलिटिकल राइट्स हर एक चीज़ बहुत पूर्ण रूप से होगी। तो रेजोल्यूशन 1940 में ही मुस्लिम लीग द्वारा जो था जिन्ना की अध्यक्षता में पारित कर दिया जाता है, जहां पर हम देखते हैं इसके तहत उतार चढ़ाव आते हैं जब तक इसमें पूर्ण रूप से माउंटबेटन का प्लान प्रपोजल पास नहीं होता है, और खास तौर से जिन्ना ने जब तक ये डायरेक्ट एक्शन डे की घोषणा नहीं करी थी तब तक ये सीधी तरह से प्रपोजल एक्सेप्टेड नहीं था। ठीक है, तो कौन सी योजना भारतीय स्वतंत्रता का मंच बनी? क्रिप्स योजना, वेवल योजना, माउंटबेटन योजना, इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पे कह रही है कौन सी योजना भारतीय स्वतंत्रता, मतलब जो इतने सारे प्लान्स आए थे उनमें से एग्जैक्टली किस प्लान पर ही जो भारतीय स्वतंत्रता थी या इंडिपेंडेंस, हमारा जो इंडिपेंडेंस था, इंडियन इंडिपेंडेंस, वो अमल था। तो क्या होता है माउंटबेटन प्लान। हम देखते हैं 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रपोज किया हुआ ये प्लान जो था ये पूर्ण रूप से इसी पर स्वतंत्रता प्राप्त होती है, जिसमें शामिल था भारत और पाकिस्तान का विभाजन। जी हाँ, भारत और पाकिस्तान का विभाजन इसमें पूर्ण रूप से शामिल था। वहीं सत्ता का हस्तांतरण यानी शक्तियां जो थी उसको हस्तांतरित करना, तो पूर्ण रूप से ये जो सारी बात इस पे कही गई थी वो संविधान से निर्मित, संविधान से संबंधित, वो सब माउंटबेटन प्लान में शामिल था। ये द्वारा जो प्रस्तुत किया जाता है लॉर्ड माउंटबेटन, जो माने जाते हैं भारत के अंतिम वाइसरॉय, भारत के अंतिम वाइसरॉय। और पहले वाइसरॉय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग जिसके काल में अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह होता है तो कुछ स्ट्रिक्ट रिजिडनेस की वजह से हम देखते हैं कि उसे उसका जो पद है वो उसके हाथों से निकल के ब्रिटिश क्राउन के हाथों में चला जाता है, जिसके बाद होते हैं वो कौन? पहले वाइसरॉय। लेकिन वही अब अंतिम वाइसरॉय की कहानी कहाँ पर रुके? लॉर्ड माउंटबेटन, क्योंकि लॉर्ड माउंटबेटन हुए स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल। जी हाँ, he was known as the first governor general of free India, independent India या स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल। लेकिन यहाँ पर अगर स्वतंत्र की स्थिति ना, इंडिपेंडेंस वर्ड ना आए या फ्री वर्ड ना हो, तो यहाँ पर सिंपल कहा जाए first governor general of India.
भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो जब सिंपल ये पूछा जाता है तब उत्तर होता है लॉर्ड विलियम बेंटिक। लेकिन अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पर स्वतंत्र वर्ड लग जाता है तो उत्तर हो जाता है लॉर्ड माउंटबेटन। तो इस कंडीशन से हमें याद करना है अपना उत्तर और समझना होगा। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित में से किस सत्र में पहली बार एम के गांधी ने भाग लिया था? लखनऊ अधिवेशन 1916, कलकत्ता उन, जो सत्र है 1901, अमृतसर अधिवेशन 1919, नागपुर अधिवेशन 1920। तो यहाँ पर जो था दरअसल ये कलकत्ता वाला कल कलकत्ता जो सेशन था, ये वाला सेशन कहा जाता है कि ये सबसे पहला सेशन था जिसमें महात्मा गांधी जी ने स्पेशली आकर जो है साउथ अफ्रीका में उस समय थे हालांकि, लेकिन इस अधिवेशन में पार्टिसिपेट करने के उद्देश्य से वो आए थे, जहां पर उन्होंने जो इनिशिएटिव साउथ अफ्रीका में लिए हुए थे, जो रेजोल्यूशंस देखे वहां पर अपनाए हुए थे, उससे काफी हद तक उन्हें सेटिस्फेक्शन मिलती है। तो 1901 में वो सबसे पहला अधिवेशन माना जाता है जिसमें महात्मा गांधी जी ने पार्टिसिपेट किया था, भाग लिया था। लेकिन एज अ लीडर वो कब बनते हैं, जब हम देखते हैं बेलगांव अधिवेशन में वो अध्यक्षता का कार्य करते हैं। नेक्स्ट, मौर्य काल में कर चोरी पर दंड दिया जाता था, मौत, माल की जब्ती, कैद होना या इनमें से कोई भी नहीं। तो यहाँ पर कहा मौर्य काल में चोरी पर दंड दिया जाता था, उत्तर होता है मृत्यु। कहा जाता था कि मौर्य साम्राज्य की बात की जाए तो मौर्य प्रशासन बहुत अल्टीमेट था। मौर्यन एडमिनिस्ट्रेशन की खासियत ये थी कि दरअसल यहाँ पर हमें नजर आता है कि यहाँ छह विभाग थे और छह विभाग में हम देखते हैं कि पांच पांच जो मेंबर की कार्यकारिणी होती है उनके साथ जो थे वो निर्मित किए जाते थे। जहां पर कहा जाता है कि वहीं पर जो कुछ उनमें से एक विभाग जो है वो कर संबंधित चीजें देखते थे, जहां पर कर संबंधित चीजों में हम देखते हैं कि टैक्सेशन कलेक्शन बड़े अच्छे तरीके से देखा जाता था, रख रखाव उसका किया जाता था। और जहां पर उन्हें लगता था कि कोई भी ऐसा कोई गिल्टी है, कोई ऐसा व्यक्ति है जिसने अभी टैक्स नहीं दिया है, नॉन कहते हैं ना नॉन टैक्सेशन पेमेंट हुआ है उसकी तरफ से, तो वहां तक मृत्यु तक भी जो है उन्हें प्रदान कर दी जाती थी। तो इतना जबरदस्त कठोर यहाँ पर माना जाता था मौर्य काल का प्रशासन। Next, Indus Valley Civilization is known for, for its town planning, for Mohenjo-daro and Harappa, for their agriculture work, for its industrialization. Sindhu घाटी सभ्यता किस चीज के लिए जानी जाती है? यहाँ पर ही हम लोग इसको बहुत अच्छे से क्लियर कर सकते हैं। तो इसका नगर नियोजन करना, यानी जो नगर योजना थी, टाउन प्लानिंग, तो उसके बड़े हमने फीचर सुने हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के जो नगर थे बहुत सुव्यवस्थित थे, जहां पर हम देखते हैं कि ग्रिड पैटर्न इन लोगों ने फॉलो किया हुआ था। ग्रिड पैटर्न के आधार पर इनके घरों का निर्माण बिल्कुल एग्जैक्टली इसी आधार पर देखने को मिलता है एक सीक्वेंस में, जहां पर बहुत अच्छे से परफेक्ट हम लोगों को उनके रोड्स स्ट्रीट्स नजर आते हैं। सबसे अच्छी खासियत इनकी ड्रेन्स की तारीफ की जाती है, यानी जल निकासी प्रणाली, जो हर घर का एक ड्रेन जो है पूर्ण रूप से जो बाहर के जो नालियां हैं, जो ड्रेन्स हैं, उससे कनेक्टेड है उनके घर के पाइप्स। और बाद में वो जो गंद होता था ड्रेन का, वो मतलब नगर के अंत में जाकर जो है उसको एक्सपोज करता था ताकि लोगों को बीमारियां ना हो।
इनके ड्रेन्स को बहुत अच्छे से कवर करके रखा जाता था। तो नगर योजना हम देखते हैं जो ड्रेन्स के साथ, नालियों के साथ घरों के निर्माण, हर घर के दरवाजे जो है पीछे गलियों की तरफ खुलते थे, मेन रोड की तरफ नहीं। तो ये सबने बहुत अच्छे से पहले प्लान किया गया होगा। भाई सभी अगर एक दिशा में चलेंगे तो एक दिशा में जाने के लिए उससे पहले हम प्लान करते हैं ना, तो इसका मतलब इन लोगों ने प्लान बहुत जबरदस्त किया था, जो इसके सभ्यता की खासियत मानी जाती है। तो ये बात तो हो जाती है सत्य। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा जो इस आ, साम, मतलब इस सभ्यता का जो महानगर माने जाते हैं, ऐसे नगर जो बहुत ही जहाँ पे बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स हमें मिलती हैं, ऐसे बड़े बड़े प्लेटफॉर्म्स मिलते हैं। और ग्रेट बात मोहनजोदड़ो जिसकी एक बहुत बड़ी खासियत मतलब मानी जाती है मोहनजोदड़ो की। तो वहीं अगर हम हड़प्पा की बात करते हैं तो यहाँ से हमें अन्नागार मिलता है, काफ़ी चीज़ें मिलती है जिससे हमें पता चलता है कि ये सभ्य जो लोग थे ये पूर्ण रूप से सभ्य थे। कितना नगर इन्होंने व्यवस्थित किया था, इतने बड़े बड़े नगरों को बनाने में कितना लेबर ऑर्गेनाइज किया होगा, हर चीज एकदम सिस्टम है। तो मोहनजोदड़ो और हड़प्पा तो बिल्कुल स्पेशल फीचर्स के साथ ये नगर देखे जाते हैं, ये भी सत्य है। फॉर their agriculture work, तो कृषि कार्य में काफी हद तक जो था, जो नियोलिथिक एज में सबसे पहले कृषि जो शुरू हो चुकी थी यानी नवपाषाण काल में, उसे देखें अगर उस जमाने से लेकर हम सिंधु घाटी सभ्यता तक तो बहुत अच्छे से विकसित हो चुकी थी यहाँ पर कृषि व्यवस्था, इसीलिए इसके लिए भी जाने जाते थे। हालांकि ट्रेड इनका सबसे मेन व्यवसाय माना जाता था, इनका जो मेन ऑक्यूपेशन था, जो मुख्य व्यवसाय था वो ट्रेड, व्यापार वाणिज्य, जो इन्होंने अपने आप खुद स्टैंड किया था, बिल्ड किया था, और उसके लिए काफ़ी हद तक मतलब हम देखते हैं कि इन्होंने जो चीज़ें क्रिएट की थी वो अल्टीमेट थी। ठीक है, मतलब जैसे नाव बंदरगाह में नजर आते हैं जहाँ से ये लोग व्यापार करते थे, इंटरनल ट्रेड ही नहीं होता था, एक्सटर्नल ट्रेड होने के भी यहाँ से साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो वहीं पर फॉर इट्स इंडस्ट्रियलाइजेशन भी बहुत अल्टीमेट है, जहाँ पर छोटी छोटी ऐसी इंडस्ट्रीज जहाँ पर हम देखते हैं कि मोती मनकियों का निर्माण होता था, जहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पर आ, काफ़ी सारी चीज़ें पाई जाती है, पॉटरीज लगा लीजिए, चाहे फिर वो बीड्स लगा लीजिए, ज्वेलरी लगा लीजिए, इनके जो डेली वेयर का सामान है उन सब के उत्पादन के हर एक तरह की जो टेक्नोलॉजी है वो मिलती है। और ख़ास तौर पे मोहनजोदारो से प्राप्त होती है यहाँ से एक डांसिंग गर्ल का स्टेचू, डांसिंग गर्ल का स्टेचू जो बहुत ही खूबसूरत ब्रॉन्ज कास्टिंग टेक्नोलॉजी के साथ तैयार किया गया था। तो मतलब इतनी हाई टेक्नोलॉजी को देखकर लगता है कि इंडस, इनका इंडस्ट्रियलाइजेशन जो था वो अल्टीमेट था, बहुत उस ज़माने में पहुंचा हुआ था, जो आज भी इनके बनाए हुए निर्मित चीज़ें यहाँ से प्राप्त होती हैं। ब्रॉन्ज के काफ़ी सारी चीज़ें जो प्राप्त होती हैं, छोटे छोटे मॉडल्स प्राप्त होते हैं, वो बताते हैं सभ्यता की खासियत को। तो देखा जाए तो सारे ही होते हैं। तो यहाँ पर जो हमारे पास एक ऑप्शन यहाँ नजर आ रहा है one two one two three three two two three four के साथ साथ ऑल ऑफ द अबव, तो यहाँ पर उत्तर हो जाता है हमारा ऑल ऑफ द अबव. ठीक है, और इसी को हम हिंदी में करेंगे क्लिक और आप देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। और इसी के साथ होता है आज का हमारा ये सेशन। मुझे दीजिए आज्ञा, फिर से मिलूंगी अगले सेशन में एक नए क्वेश्चंस और नए थीम के साथ, एक नए तरीके के साथ, नए अंदाज में। तब तक दीजिए मुझे आज्ञा, टाटा बाय बाय।